टेक्निकल न्यूज़ को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए।
Namaskar doston, मेरा नाम है वैभव शर्मा और मैं आपके अपने चैनल Techie Vaibhav में स्वागत करता हूं। दोस्तों जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। अगर आप रिटर्निंग व्यूअर हैं तो लाइक करिए एंड शेयर करिए, और अगर आप न्यू व्यूअर हैं तो प्लीज़ रेड बटन को दबाकर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
Let's start with a techie smile.
दोस्तों आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो image में से background को रिमूव करना चाहते हैं, या आप ऐसा कहिए कि एक background में उनकी फ़ोटो है और वो अपनी उस फोटो को निकालना चाहते हैं और background बिल्कुल इसमें ना आए। साथ ही साथ वो ये भी चाहते हैं जो उनकी फ़ोटो बने वो transparent background के साथ बने, जिससे वो अपनी उस एक्सट्रैक्टेड image को कहीं और यूज़ कर सकें। जैसे यूट्यूब में थंबनेल बनते हैं, वहाँ अपनी image को बार-बार लगाना होता है, या किसी प्रोजेक्ट वर्क के लिए आपको image चाहिए और आप ये चाहते हैं कि एक transparent background के साथ आपकी image आए और जहां आपने वो फोटो ली थी वो background आपके साथ ना आए। तो दोस्तों ये मैं ये दोनों चीज़ आपको सिखाने वाला हूँ, आप लास्ट तक मेरे साथ बने रहिए। जैसा मैं फॉ-, आ, करता हूँ वैसा आप फॉलो करते रहिए। आप आज जो मैजिक सीखेंगे आपको उसको सीखने में बहुत मजा आने वाला है। दोस्तों ये मेरा डेस्कटॉप है, यहाँ एक फोल्डर है माई पिक्स, मैं इसे ओपन करता हूँ। माई पिक्स के अंदर ये एक मेरी image है, जेपीजी फाइल है टू एम बी की, मैं इसे ओपन करता हूँ। ये एक फ़ोटो है जिसके पीछे बहुत सारी background है और काफ़ी मैसी background है, और मैं ये चाहता हूँ कि ये सिर्फ मेरी image एक्सट्रैक्ट होके बाहर आ जाए और मुझे ये background को बार-बार ना देखना पड़े, मुझे सिर्फ अपने ये स्टैंडिंग पोजीशन की फ़ोटो को बार-बार लगाना है। तो अब हम क्या करेंगे, इस image को अभी यहाँ बंद कर देंगे और इस image को कॉपी कर लेते हैं हम। कॉपीड, इसे मिनिमाइज कर देते हैं फोल्डर को, और अब हम सर्च करते हैं पेंट थ्री डी। यस, ये पेंट थ्री डी के विंडो ओपन हो गई है दोस्तों। या हम जाएंगे न्यू पर, तो न्यू प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हैं। न्यू प्रोजेक्ट। अब हम क्या करने वाले हैं, ये बहुत आसान तरीका है। अब हम कंट्रोल we करेंगे जिससे कि मेरी फोटो जो है यहाँ पर आ गई है। ठीक है दोस्तों, ये फोटो यहाँ जनरेट हो चुकी है। अब हमें किसी भी ऑप्शन को टच नहीं करना है जो यहाँ आसपास आपको दिखाई दे रहे हैं। आपको सिर्फ एक टूल को टच करना है, वो है मैजिक सिलेक्ट। मैजिक सिलेक्ट आप, आ, सिलेक्ट यहाँ से भी कर सकते हैं और मैजिक सिलेक्ट आप यहाँ से भी कर सकते हैं, जो पैनल है इसका through, uh, two D selection panel जो है। तो मैं यहाँ मैजिक सिलेक्ट करता हूँ, ये मैंने मैजिक सिलेक्ट किया। अब मुझे क्या करना है, मुझे उस प्रोपोर्शन को रिस्ट्रिक्टेड करना है जिससे, जिससे मुझे image को निकालना है, ये बहुत ज़रूरी है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं कुछ इस तरीके से background को थोड़ा शॉर्ट कर, आ, कर देता हूँ और यहाँ पर इतना कर लिया, ठीक है। देन क्लिक नेक्स्ट, मैंने नेक्स्ट किया। तो दोस्तों अब आपको कुछ चीज़ें दिखाई दे रही हैं कि जैसे मेरे यहाँ जो बाल होने चाहिए थे बाल गायब हो गए हैं, ठीक है। यहाँ पीछे एक छोटी सी image है, जो background थी वो अभी आ रही है। तो ये छोटे से करेक्शन हमें करने होंगे। यहाँ ऐड और रिमूव के ऑप्शंस हैं, मैं थोड़ा आपको जूम करके दिखाता हूँ। जूम करते हैं और जूम जूम जूम, हाँ थोड़ा जूम कर लीजिए जिससे कि ज़्यादा बेटर आप देख सकें। अब हम क्या करेंगे, यहाँ ऐड करेंगे। ऐड में आपको क्या करना है, आपको पेंसिल पर क्लिक करना है और जैसे यहाँ ये मेरा ईयर गायब है तो मैं ईयर पर एक लाइन खींचूंगा, ये background आ गई। आप देखते जाइए कैसे कैसे मैं एडिंग करता हुआ जा रहा हूँ। ये छोटी सी चीज़ें हमें करनी होती हैं। अब मैं क्या करता हूँ, जैसे ये background साइड में आ रहा है तो हम क्या लेंगे यहाँ, ये मेरा ईयर यहाँ से भी गायब है तो मैं ये ईयर यहाँ से भी ले लेता हूँ इसे। यस आ गया, अब ठीक है। और ये background है हमारे पास जो हमें रिमूव करनी है। So just click on remove button और मैं ये लाइन लगा देता हूँ। ये अपना आप, ये जो थ्री डी पेंट है ये ऑब्जर्व करता है, एनालाइज करता है image को जो आप सिलेक्ट करते जा रहे हैं। मैं इसे छोटा कर देता हूँ। ये एक पोर्शन रह गया हमारा, यहाँ हम कर देते हैं। ये हमें background मिल गया है। थोड़ा नीचे देखते हैं, नीचे की तरफ हमें क्या रह गया, ये पोर्शन को ठीक कर देते हैं। ये यहाँ से background चली गई है। दोस्तों अगर आपको कहीं भी लगता है कि और कोई background रह गई है तो आप क्या कर सकते हैं, आप जूम करके चेक कर सकते हैं। अब हमें करना क्या है, यहाँ एक चेक बॉक्स है जहाँ ऑटो फिल background है, हमें वो चेक बॉक्स रहने देना है, हमें उसे टच नहीं करना है। एंड then done पर क्लिक कर देते हैं, डन। ये आपके पास, अब आपको लग रहा होगा अरे ये तो कोई भी चेंजेस नहीं हुए, नहीं चेंजेस हुए हैं। देखिए ये background है, अब मैं इसे मूव करा सकता हूँ, ये मेरी image एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, यस यही मैजिक है इस पेंट थ्री डी का। मैं अपनी इस image को कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी कर लेते हैं। आपको कहीं और भी यूज करना है इसको, मैं आपको दिखाता हूँ। लेट्स सपोज मैंने एक PowerPoint प्रेजेंटेशन को ओपन किया, एक न्यू स्लाइड को, और मैं सिर्फ कंट्रोल वी कर देता हूँ तो ये काफ़ी बड़ी image है बिकॉज हैवी, ये मेरी पिक आ गई है। अब मैं इसे मान लीजिए कोई भी शेप है या कोई भी चीज़ मैं इसमें लगाता हूँ, लेट्स सपोज मैं एक शेप इंसर्ट कर देता हूँ, शेप को इंसर्ट कर देते हैं, ये शेप है हमारे पास। तो जो मेरी पिक है वो इजीली रोम कर सकती है। ये हटा देते हैं इसको, ठीक है। अब या मेरे पास वर्ड डॉक्यूमेंट है, वर्ड में आप अपनी इस पिक को यूज़ करना चाहते हैं तो यस you can, आप यहाँ पर जाइए और बस कंट्रोल we कर दीजिए, आपके पास एक बड़ी पिक आ गई है। अब आपको ये लग रहा होगा कि अब हम इसकी ट्रांसपेरेंट image कैसे बनाएं। बिल्कुल बना सकते हैं। ये मिनिमाइज कर देते हैं हम दोनों डॉक्यूमेंट। देखिए यहाँ एक कंट्रोल एन करिए, पहले सेव आपने की हुई है, आप चाहे इसे सेव कर सकते हैं इस प्रोजेक्ट को या डोंट सेव कर सकते हैं। मैं डोंट सेव कर देता हूँ। मैंने एक न्यू प्रोजेक्ट बनाया और मैंने यहाँ कंट्रोल we कर दिया, ठीक है। अगेन ये मेरी एक बड़ी पिक है तो मुझे इसको थोड़ा छोटा करना होगा, इसे साइज में लेके आना होगा, तभी ये चीज़ इफेक्टिवली हम देख पाएंगे। मैं इसे छोटा बड़ा भी कर सकता हूँ जैसे मैं चाहता हूँ। अब मैं क्या करने जा रहा हूँ, इस ये जो मेरी image है मैं इसे सेव करने जा रहा हूँ। दोस्तों अब हम क्या करेंगे, अब हम आ, सेव एस करेंगे control plus shift plus S से। आप देख रहे हैं यहाँ पीएनजी फाइल लिखी हुई है, बहुत सारे फॉर्मेट है पीएनजी, जेपीजी। अगर आपको ट्रांसपेरेंट image चाहिए तो आपको पीएनजी फाइल को क्लिक करना होगा और यहाँ पर है ट्रांसपेरेंसी, आपको background ट्रांसपेरेंसी। जब भी कोई भी background transparent होती है उसके पीछे चेक बॉक्सेस आ जाते हैं। आप इसे सेव करिए और आप इसे डेस्कटॉप पर वहीं जहां माई पिक थी इसे नाम दे दीजिए। मैं इस पिक को नाम दे देता हूँ Techie Vaibhav और मैं इसे सेव कर देता हूँ। अब ये image सेव हो गई है। मैं इस image को ओपन करके दिखाता हूँ आपको। ये रही मेरी, ये अगेन वो image है मेरे पास। मैं इस image को कॉपी करता हूँ और जहाँ मेरी एम एस वर्ड में पहले एक बड़ी image आई थी मैं उसके नीचे इस image को कॉपी करता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि एक ट्रांसपेरेंट image है, transparent background के साथ है। अगर हमारे पास ऑलरेडी कोई चीज़ें हैं, कोई background है या हम कहीं भी इसे पेस्ट करना चाहते हैं तो हम उसे इजीली कर सकते हैं। लेकिन इसका यहाँ एक डिसएडवांटेज है, पेंट थ्री डी जो एक्सट्रैक्ट करता है ट्रांसपेरेंट, उस फाइल का साइज जो है, जो आप लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में जो स्पेस देख रहे हैं वो यहाँ पर बहुत सारा आपको दिखाई देगा। अगर आप इसे छोटा या बड़ा करने की कोशिश करेंगे तो ये आपकी image पर इम्पैक्ट डालेगा। अब हमें इस प्रॉब्लम से भी निजात पाना है, तो अब हमें क्या करना है, हमें एक ब्राउज़र ओपन करना है।
ब्राउज़र में हमें सर्च करना है पेंट डॉट नेट, ठीक है। ये सॉफ्टवेयर है हमारा पेंट डॉट नेट। आप देख रहे हैं यहाँ फ्री डाउनलोड लिखा हुआ है पेंट डॉट नेट, इसका वर्जन है 4.2.13। आ, ये मेरा one of the favourite software है, आप इसे फ्री डाउनलोड करके सेव कर सकते हैं। ये मैंने किया हुआ है, अगर आप इंस्टॉल कर लोगे तो ये आपके पास मिल जाएगा। तो यहाँ मैंने लिखा पेंट डॉट नेट, मैं ओपन करता हूँ पेंट डॉट नेट को। मैंने ओपन किया और शायद मैंने थ्री डी ओपन कर दिया, मैं इसे क्लोज करता हूँ। पेंट डॉट नेट या दिस वन, ये पेंट डॉट नेट है मेरा, ओपन करते हैं। अब ये बाय डिफ़ॉल्ट इसका स्ट्रक्चर आ जाता है। हमें क्या करना है, हमें कंट्रोल एन करना है, हमें न्यू लेना है और जो इसकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स है उन्हें हमें नहीं छेड़ना है। पहले मैं अपनी पिक्चर को कॉपी कर लेता हूँ। ये मेरी पिक्चर है, ये रही मेरी पिक्चर, मुझे इसे कॉपी करना है। फिर मैं यहाँ जाऊँगा, यहाँ मैं कंट्रोल एन करूँगा और फिर मैं यहाँ, सबसे बड़ी बात यही है इस सॉफ्टवेयर की, जो आप कॉपी करते हैं, जो आपके क्लिपबोर्ड में शेप है, ये उसी के साइज का आपको आ, यहाँ पर स्पेस देता है। तो मैं जैसे कंट्रोल we करूँगा, अब मेरे जो लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में जो भी इमेजेस थी, जो स्पेसेस था सॉरी, वो चला गया है और सिर्फ और सिर्फ जो स्पेसिफिक एरिया है मेरी image का सिर्फ वो आया है। मैं इसे सेव कर सकता हूँ अपनी image को, इसे सेव कर लेते हैं, इसी जगह पे कर लेते हैं। आ, नाम Techie Vaibhav भी रखेंगे और अंडरस्कोर वन कर देते हैं डिफ्रेंशिएट करने के लिए और सेव कर देंगे। और अगेन सेव, जाते हैं अपने फोल्डर पर चेक करने के लिए। तो देखिए ये वो image थी जो मेरी डायरेक्ट पेंट थ्री डी से एक्सट्रैक्ट हुई थी, एक्सपोर्ट हुई थी, और ये वो मेरी image है जो मुझे पेंट डॉट नेट सॉफ्टवेयर से एक्सट्रैक्ट होकर मिली है। अब मैं इसे कॉपी करता हूँ, कॉपी करता हूँ। अगेन मेरे पास पेंट है, मेरे पास वर्ड है, मैं एक और स्लाइड बना सकता हूँ कंट्रोल एन करके, सॉरी कंट्रोल एम कर देते हैं और स्लाइड आ गई है और मैं यहाँ इसे पेस्ट कर सकता हूँ। ये मैंने पेस्ट कर दिया। अब left hand side right hand side पर कोई भी आ, आपके पास वाइट स्पेसेस नहीं है, जो भी है image है आपके पास, क्लियर image है। और इस तरीके से आप इस टेक्निक के थ्रू आप किसी भी image को या background को आप रिमूव कर सकते हैं और अपनी image उसमें से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं।
दोस्तों अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो, आपको लगा हो कि आपने इससे कुछ गेन किया है, तो इस वीडियो को शेयर करना और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें और आप अगर न्यू व्यूअर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और नए नए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और मेरे साथ बने रहिए। Jai Hind.
तो आप प्लीज़ लाइक SHARE सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Thanks for your love care and affection. मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में और प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाना तो बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।